नमश्कार, हमारी आज की कहानी है तलाग के बार एक लड़की की तलाग के बार उसके मन की व्यथा की कहानी है तीन दिनों की लंबी चुटियां सुमिता को तीन यूगों के समान लग रही थी पहला दिन घर के काम काज में निकल गया दूसरा दिन आराम करने और घर के लिए जरूरी समान खरिदने में बीद गया लेकिन आज सुबे से ही सुमिता को बड़ा ही खालीपन लग रहा था खालीपन तो वह कई महिनों से महसूस करती हुई आ रही थी लेकिन आज तो सुबे से ही वह खासी बोरियत महसूस कर रही थी बाई खाना बनाके जा चुकी थी सुबे के गयारा बज़े थी सुमिता का नहाना धोना नास्ता भी हो चुका था जाड़ू पोचा, कपड़े धोने वाली बाईयां भी अपना काम करकर के जा चुकी थी यानि दिन भर किसी का आना या जाना नहीं होता था टीवी से भी बोर हो चुकी सुमिता ने टीवी बंद कर दिया और फोन हाथ में लेकर उसने थोड़ी से बाते करने के इरादे से अपनी सहेली आनंदी को फोन लगाया हेलो उदर से आनंदी का सवर सुनाई दिया हेलो आनंदी मैं सुमिता बोल रही हूँ कैसी है क्या चल रहा है सुमिता ने बड़े ही उतसा से कहा ओहो आनन्दी का स्वर जैसे ही तरक्त हो गया सुमिता की आवास सुनकर ठीक हूँ बस घर के काम कर रही हूँ खाना नाश्ता बच्चे और क्या तू बता कुछ नहीं यार बोर हो रही थी तुई सोचा तुछ से बात कर रो चल ने दोपैर में पिक्चर देखनी चलते हैं सुमिता उत्साथ से बोली नहीं यार आज रिंकू का तबियत कुछ ठीक नहीं लग रही है मैं नहीं जा पाऊंगी चल अच्छा फोन रखती हूँ मैं घर के मेरे घर के धेर सारे काम है आनंदी ने बोला पिक्चर देखने का मन तो मेरा भी कर रहा था पर क्या करूं पती और बच्चों के धेर सारे काम और फरमाईशें जो होती हैं कहकर आनंदी ने फोन रख दिया सुमिता ने उसने कुछ नहीं कहा लेकिन फोन डिसकनेक्ट होने से पहले सुमिता ने आनंदी की वह बात सपस्ट रूप से सुन ली थी जो उसने शायद अपने पती से बोली होगी इस सुमिता के पास घर गरस्ती का कोई काम तो है नहीं दूसरों को भी अपनी तरह फुरसतिया समस्ती है बोलते सवर की खीज साफ सुन रही थी और उसे मैसूस हो रहा था फिर शिल्पा को भी फोन किया उसका भी वही रवया उसके बाद रशिम का भी यानि सुमिता से बात करने के लिए ने तो किसी के पास फुरसत और ने ही दिल्चस्पी थी सब, सब की सब आजकल उसे काटने में लगी है जबकि ये तीनों कभी किसी जमाने में उसकी सबसे करीब सहलिवा हुआ करती थी एक गहरी सांस भर कर सुमिता ने फोन टेबल पर रख दिया और अब किसी और को फोन करने की उसकी इच्छा ही नहीं रही वे उठकर गैलरी में आ गई, नीचे लोन में बच्चे उस बिल्डिंग से खेलते हुए दिखाई दे रहे थे ने जाने क्यों उसके मन में एक हूख से उठी और आँखें भराई किसी के शब्द उसके कानों में गुंजने लगे थे तुम भी अपनी माता-पिता की एकतोल संतान हो सुमिता और मैं भी हम दोनों ही अकेलेपन का दर्द समस्ते हैं इसलिए मैंने तै किया है कि हमारे धेर सारे बच्चे पैदा करेंगे ताकि हमारे बच्चों को भी किसी परकार का कोई अकेलापन महसूस नहीं हो समीर हसते हुए अक्सर सुमीता को छेड़ता रहता था बच्चों को अकेलेपन का दर्द महसूस नहीं हो कि चिंता करने वाले समीर की खुद की भी जिन्दगी को अकेला करके सुनेपन में गर्थ में धकेल आई थी सुमीता ये सब सोच रही थी लेकिन तब कहां ये बातें सोच पाई थी जब उसने तलाक लिया था वैवी एक दिन खुद इतनी अकेली रह जाएगी ये वो दिन नहीं सोचे थे कि उसके साथ ऐसा होगा कितना गिड़ गिड़ाया था समीर आखिर तक कितनी विंती की थी उसने प्लीज सुमीता मुझे इतनी बड़ा है सजा मत दो मैं मानता हूँ मुझसे गलतिया हो गई है लेकिन मुझे एक मोका दे दो एक आखरी मोका मैं पूरी कोशिश करूँगा कि अपना रिस्ता बच जाए तुम्हें अब किसी परकार की कोई शिकायत नहीं मिलेगी समीर बराबर अपनी गलतियों की माफी मांग रहा था उन गलतियों की जो वास्त में गलतियां थी ही नहीं छोटी छोटी अपेक्षाएं छोटी छोटी चोटी इच्छाएं थी जो एक पती सहज रूप से अपनी पत्नी से करता है जैसे की उसकी शेट का बटन लगा दिया जाए भुखार से तपते और दुखते उसके माथे को पत्नी प्यार से सहला दे कभी मन होने पर उसकी पसंद की कोई चीज बना कर खिला दे वगरे वगरे लेकिन समीर की इन छोटी-छोटी अपेक्षाओं पर सुमीता बुरी तरह भड़क जाती थी उसे इने पूरा करना गुलामी जैसा लगता था नारी सक्ती, नारी सवतंतरता, आर्थिक सवतंतरता इन शब्दों ने तब तक उसका दिमाग खराब कर रखा था स्वाबिमान, आतम सम्मान, सवाब लंबी, बन इन शब्दों के अर्थ में भी कितने गलत रूप से ग्रण किये थे उसके दिलों दिमाग ने मल्टी-नेशनल कंपनी में अपने बुद्धी के और कारे कुशलता के बल पर सफलता हासिल की थी सुमीता ने फिर एक के बाद एक सीड़ियां चड़ती गई सुमीता, पैसे और पद की चका चोनवे इतनी अंदी हो गई कि आतम सम्मान और एंकार में फरक करना ही भूल गई थी आतम सम्मान के नाम पर एंकार दिन परती दिन बढ़ता गया कि वे बात बात में समीर के आवेलना करने लगी उसकी चोटी-चोटी इच्छाों को अंदेखा कर उसकी बाहुना को आहत करने लगी उसकी अपेक्षाओं को उपेक्षा करना सुमीता के आदत में शामिल हो गया स्मीर्चुक चाप उसकी सारी जादतियां बरदाश करता रहा लेकिन वह जितना ज़्यादा बरदाश करता जा रहा था सुमिता का हैंकार और क्रोध उतना दिन परती दिन बढ़ता ही जा रहा था सुमिता के बढ़काने में उसकी सहलियों का सबसे बड़ा हाथ रहा वे सुमिता की बातों या यो कहिए कि उसकी तकलीफों को बड़े ही गोर से सुनती और समीर को बला बुरा कहकर सुमीता से सहनुगुती दर्शाती थी इनी सहलियों ने उसे समीर से तलाक लेने के लिए उकसाया था तब ये सहलिया सुमीता को अपनी सबसे बड़ी सुपचिंतक लगने लगी थी ये सब दोड़ दोड़ कर सुमिता के दुखडे सुनने चली आती और उसके कान बढ़ती थी तू क्यों उसके काम करें तू क्या उसकी नोकरानी या ख्रीदी हुई गुलाम है तू साफ मना कर दिया कर तो ये उसकी सहलिया उसकी घरस्ति बिगाड रही थी और आज सुमीता को अपनी गलती पर पस्ताताब हो रहा था कि वो आज कितनी अकेली हो गई है तलाक लेने के बाद तो दोस्तों ये कहानी थी दीपती चौक सी द्वारा लिखी हुई एक लड़की की तलाक के बाद मन की व्यर्था आशा करती हूँ आपको ये कहानी पसंद आई होगी अच्छी लगी होगी तो कमेंट में अपनी राय दीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए पूरी कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद